रेलवे ने टिकट रेजर्वेशन के नियमों में बड़ा बदलाव किया है अब रेल टिकटों की बुकिंग सिर्फ साथ दिन पहले से हो सकेगी पहले ये बुकिंग 120 दिन पहले होती थी रेलवे ने इस कदम के पीछे क्या तर्क दिया है देखे रेपोर्ट रेल याद्रियों के लिए बड़ी खबर बदल गया रेलवे रिजर्वेशन का नियम अब साथ दिन पहले शुरू होगी टिकटों की बुकिंग भारती रेल ने याद्री ट्रेनों में एडवांस टिकट बुकिंग का समय 120 दिनों से घटा कर 60 दिन करने का फैसला किया है नया नियम नवंबर 2024 से लागू हो जाएगा 31 ओक्टूबर तक हुए आरक्षर पर इसका असर नहीं होगा हलाकि रेलवे ने इस कदम के पीछे तर्क नहीं बताया है रेलवे ने जानकारी दिया कि 1 नमंबर 2024 से एडवांस रिजर्व पीरियड साथ दिनों का होगा और बुकिंग उसी के अनुसार की जाएगी हलाकि 120 दिनों के एडवांस रिजर्व पीरियड के तहट 31 ओक्टूबर 2024 तक की गई सबी बुकिंग बरकरार रहेंगी इसके साथ ही जिन ट्रेनों का एडवांस रिजर्व पीरियड पहले ही कम है उन पर भी इसका असर नहीं होगा पता दे की लंबी दूरी या किसी खास काम के लिए ट्रेनों में सफर करने वाले लोग कंफर्म सीट पाने के लिए चार महीने पहले ही ट्रेनों में सीट बुक कर देते थे लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा नैनियम के बाद रेल याती ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने की लिमिट में ही ट्रेनों में सीट बुक कर पाएगे टीम न्यूज स्टेट